तो यहाँ पे सबसे पहले हम लेंगे कॉण्फलोर, कॉण्फलोर यहाँ पर मैं ले रहा हूँ 3 टेबल स्पून और साथ ही हम इसमें दालेंगे राइस फ्लोर जो कि यहाँ पर हम लेंगे 2 टेबल स्पून और उसी के साथ यहाँ पर दालेंगे रेट चिली पॉडर, 1 टेश्पून याँ अपने स्वाद के नुसर और नमक यहाँ पर लेंगे स्वाद नुसर और यहाँ पर लेंगे क्रश्ट करेवी काली मिर्च इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब यहां पर दानेंगे water हम यहां पर पानी अपने अनुसार लेंगे या फिर आप तीन से चाट टेबल स्पून भी ले सकते हैं हम इस यहां पर थिक बहुत ही थिक बैटर बनाना है ताकि यह पनीर को अच्छे से कोट कर सके ज्यादा घट और ज्यादा हमको पतला भी नहीं करना है बहुत ही नॉर्मल थिकनिस पे यह बैटर हमको चाहिए तो देखे बिलकुल इसी तरह से अच्छे से मिक्स कर लें और यहां पर हम लेंगे पनीर जिसको मैंने पहले से डाइसर्स कर लिया है यह लगभद 200 ग्राम मैं यहां पर पनीर ले रहा हूँ और सारा पनीर को मैं अच्छे से बैटर्स के साथ मिक्स कर लूँगा तो देखे मिक्स होकर रेडिया अब हम इसको फ्राय करेंगे फ्राय करने के लिए यहां पर आइल पूरा अच्छा गरम हो गया है यहां पर हम एक एक करकर पनीर को फ्राय करेंगे यहां पर मैं टूटपिक की मदद से पनीर को जो डाइसर से इस तरह से लेकर इसे फ्राय करूँगा ध्यान ये रखना है आपको पनीर को ज्यादा फ्राय नहीं करना है गोल्डन ब्रॉन होने तक हम इसको यहाँ पर फ्राय करेंगे लग बग 5-6 मिनिट लगेंगे इसको फ्राय होने के लिए आप तोड़ा मीडियम फ्लेम स्टार्टिंग आप थोड़ा हाई फ्लेम पर रखें उसके बाद मीडियम फ्लेम पर ये अपने आप फ्राय होगा इसी तरह से आप इसको 5-6 मिनिट तक फ्राय करें जब तक यह गोल्डन अच्छे से ब्रॉन ना हो जाग गोल्डन ब्रॉन तो देखिए यहाँ पर हमने फ्राय करकर रख लिया है बहुत यह अच्छे से फ्राय होकर रेडी हो गए हम इसको अलग से प्लेट में रख देंगे यहाँ पर हम मनाएंगे सॉस सॉस बनाने के लिए यहाँ पर हम लेग रहे हैं 2 टेबल स्पून ओयल या फिर आप अपनी मर्जी के साब से कम ज्याता भी कर सकते हैं ओयल को यहाँ पर हम हाई फ्लेम पर ही गरम करेंगे साती यहाँ पर दालेंगे जिंजर गालिक और ग्रीन चिली एक से दो dentist करीवी इसे हाय फ्लेम पर हम अच्छे से और अब हम यहां पर दालेंगे अनियन्स जो कि मैंने आपे बल्ब्स में इस तरह से कट कर लिया है और यहां पर लिया है कैपसिकम रेड़ में आप चाहे तो ग्रिंग कैपसिकम इस्तेमाल कर सकते हैं फिर आप दोनों का भी एक ही साथ इस्तेमाल कर सकते हैं तो इसको हमने ज तो देखिए लगबग एक से दो मिनिट हो गए हैं यहाँ पर मैंने फ्लेम को भी लो कर दिया है और हम यहाँ पर दालोंगा मैं रेड चिली सॉस एक टेबल स्पून और साथ ही यहाँ पर दालेंगा ग्रीन चिली सॉस वन टीस्पून और टमाइटो केचप और साथ यहाँ पर डालेंगे डाक सोया सॉस जोकि वन टेबल स्पून मैंने लिया है इन सारे सॉस को हम अच्छे से BUT करेंगे और साथ यहाँ पर डालेंगे शुगर राफ़टी स्पून जितना बहुत ही अच्छा स्पनी फ्लेवर और अच्छा सा रेडनेस कलर भी आएगा यहाँ पर हम salt का इस्तिमाल नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमने पहले से ही batter में salt का इस्तिमाल किया था और soya sauce में भी थोड़ा सा नमक होता ही है अगर आप चाहें तो आप extra salt भी दाल सकते हैं मैं prefer करूँगा मत दालिएगा और साथ यहाँ पर जो leftover जो हमारा बैटर था उसमें से थोड़ा सा और पानी हमने उसमें add करकर यहाँ पर इसे हम इस्तिमाल करेंगे हमारी जो sauce को है अच्छे से मुझे थिक बनाएंगे थोड़ा सा और पानी के यहाँ पर मुझे जोरत पड़ रही है मैं और थोड़ा यहाँ पर पानी इस्तिमाल करूँगा पर इसे हम अच्छे से फराय करेंगे लगबग एक से दो मिनीट तक हम इसको करना है ज्यादा फराय मत कीजेँ ज्यादा प्राय करें भोट अच्जा वह उतने अच्छह आपको मजा नहीं आएगा ज्यादा आप इसको फ्राय मत कीजिए और साथ यहां पर हम दालेगे वन टेबल स्पूँ जितना स्प्रिंग अनियांस का जो ग्रीन पार्ट था तो दीखें बस एक मिनिट हमको यहां पर बनाना है तक्रीबन सब चीज़े पकर एड़ी है बस इसे हलका सा मिक्सट अप करना है बस तो दीखें हमारे चिली पनीर बनकर बहुत ही अच्छा इसका टेक्स्टर दीख रहा है बहुत अच्छी है मुझे सॉस की जो खुश्बो आ रहे है पूरे सॉसस जो हमने मिक्स किये थे बहुत ही अच्छी उसमें से महक आ रही है और यहां पर थोड़ा से हम धालेंगे तिल अब हम इसको सर्फ करेंगे तो लीजिए हमारा यहां पर चिली पनीर बनकर रेड़ी है बहुत ही खुश्बुदार और बहुत ही स्वादेश बना है आप अपने घर पर इसे जरूर ट्राइ कीजेगा आप सभी को बहुत पसंद आएगा तो बस यहां पर हम हरके से गानिश करेंगे और यहां पर हम स्प्रिंग अनियन भी लेंगे तो लीजिए हमारी चिली पनीर बनकर रेड़ी है उमीद करते हैं आप सभी को हमारे ये भी वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें आगे के नोटिफिकर्शन जानने के लिए हमारे चैनल के बाइल आइकान पर भी ज़रू क्लिक कीजेगा थैंक ये वेरी मच बाबाई एव नाइस डे